क्वेश्चन पहला देखिए, गांधी जी का करो या मरो का नारा था। bharat chhodo andolan के दौरान, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान, या फिर असहयोग आंदोलन के दौरान, या खिलाफत आंदोलन के दौरान। देखिए 8 अगस्त 1942 को, ठीक है, 8 अगस्त 1942 ईस्वी को थोड़े बहुत संशोधन के बाद भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव को पास कर लिया गया था। 9 अगस्त 1942 को गांधी, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो गया। गांधी जी इस आंदोलन में बोले थे कि संपूर्ण आज़ादी से कम किसी भी चीज़ से मैं संतुष्ट होने वाला नहीं। हो सकता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट नमक टैक्स, शराबखोरी ख़त्म करने का प्रस्ताव दे, जो भी है जो छोटी मोटी चीज़ें ख़त्म करने का प्रस्ताव मेरे पास लेके आए, लेकिन मैं अंग्रेज़ सरकार को यह साफ-साफ शब्दों में कह देना चाहता हूँ कि आज़ादी से कम कुछ भी नहीं चाहिए हमें। गांधी जी ने कहा मैं आपको एक मंत्र देता हूँ, करो या मरो, डू और डाई। इस मंत्र का आशय है कि या तो हम भारत को आज़ाद कराएंगे या आज़ादी के प्रयास में हम शहीद हो जाएंगे या दिवंगत हो जाएंगे। तो जो गांधी जी का करो या मरो का नारा था वो bharat chhodo andolan के दौरान दिया गया था, इसलिए हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन की किसकी प्रतिक्रिया में प्रारंभ किया गया? cabinet mission योजना, क्रिप्स प्रस्ताव या साइमन कमीशन रिपोर्ट या बेवल योजना। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। जो cabinet mission योजना आया था वो 1946 में आया था। और क्रिप्स प्रस्ताव 1942 में आया था, साइमन रिपोर्ट आई थी 1928 में, बेवल योजना हुआ था 1940 में। ठीक है, तो ऐसे में जो भारत छोड़ो आंदोलन है इसकी किसकी प्रतिक्रिया में क्या है? क्रिप्स प्रस्ताव। अब क्रिप्स प्रस्ताव के बारे में जानने के लिए हमारे जो पिछला वीडियो है आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं और क्रिप्स प्रस्ताव के बारे में जान लीजिएगा। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा क्रिप्स प्रस्ताव। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किन पार्टियों ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? हिंदू महासभा ने, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने, यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब ने, उपर्युक्त सभी ने। तो ये तीनों पार्टियां जो है भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था, इसलिए हमारा ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसने 1942 में भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया था? अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए 8 अगस्त 1942 को एक अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक की गई, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पेश किया गया था और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उस प्रस्ताव को यानी कि भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया था। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किसने किया था, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। अगर पेश करने वाली बात होती है तो भारत छोड़ो प्रस्ताव किसने पेश किया था, तो जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था और समर्थन सरदार वल्लभ भाई ने किया था, इसलिए हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, यूसुफ मेहर अली, अरुणा आसिफ अली। तो यहाँ भारत छोड़ो का जो नारा दिए थे वो यूसुफ मेहर अली ने दिया था, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। अगला देखिए, bharat chhodo andolan का फल था क्रिप्स के प्रस्ताव से भारतीयों के नैराश्य का, भारत का भारत पर जापानी आक्रमण की धमकी का, गांधी जी के लेखनों में देशवासियों को हिंसक साधन अपनाने के लिए भड़काने का, एआईसीसी द्वारा अगस्त 1942 में एक प्रस्ताव पारित करने का, नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए, पहला हमारा जो कथन है क्रिप्स प्रस्तावों से भारतीयों के नैरस का, ये बिल्कुल सही है। जो दूसरा है भारत पर जापानी आक्रमण की धमकी का, ये भी सही है। गांधी जी के लेखनों में देशवासियों के हिंसक साधन अपनाने के लिए भड़काने का, ये कथन हमारा गलत है। तीसरा है, चौथा है एआईसीसी द्वारा अगस्त 1942 में एक प्रस्ताव पारित करने का, ये भी कथन हमारा सही है। हमारा कथन एक, दो और चार सही है। तो हम अपना ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन बी में है एक, दो, चार, इसलिए हमारा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगला देखिए, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में उषा मेहता की ख्याति। भारत छोड़ो आंदोलन की बेला में गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में सहभागिता हेतु, तीसरा है Azad hind fauj की एक टुकड़ी का नेतृत्व करने हेतु, और चौथा है जवाहरलाल नेहरू की अंतरिम सरकार के गठन में सहायक भूमिका निभाने हेतु। तो यहाँ पर जो उषा मेहता है, इनकी जो ख्याति प्राप्त हुई थी वो भारत छोड़ो आंदोलन के समय में रेडियो, गुप्त रेडियो चलाने के लिए इन्होंने ख्याति प्राप्त किया था। देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बम्बई के कुछ भाग में कांग्रेस का गुप्त रेडियो प्रसारित किया जाता था, तो जिसे मद्रास तक इसको सुना जाता था। इसमें क्या थे, राम मनोहर लोहिया शामिल थे, ठीक है, ये नियमित रूप से यानी कि डेली इस रेडियो का प्रसारण कर रहे थे। इसमें उषा मेहता कांग्रेस के साथ भूमिगत रेडियो का संचालन करने में एक छोटे दल की एक महत्वपूर्ण सदस्य थी, इसलिए हमारा यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, भारत छोड़ो आंदोलन की बेला में गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु। देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस को छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? Indian Freedom Party, Azad Hind Fauj, Revolutionary Front, Forward Bloc. देखिए, 1938 ईस्वी में हरिपुरा में कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे और उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस त्रिपुरी, त्रिपुरी मध्य प्रदेश में है, वहाँ पे कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। अब आगे चलकर विवाद हो गया था गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस के बीच में। विवाद होने की वजह से उन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्याग पत्र दे दिया और त्याग पत्र देने के बाद फॉरवर्ड ब्लॉक नामक एक संस्था, संस्थान की स्थापना किया था। तो सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, इसलिए हमारा ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा।
अगला देखिए, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने द फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी? लाला हरदयाल, रास बिहारी बोस, सुभाष चंद्र बोस, बी डी सावरकर। तो सुभाष चंद्र बोस यहाँ पर आपका ऑप्शन सही हो जाएगा C, the free Indian legion नामक सेना बनाई थी सुभाष चंद्र बोस। कब बनाई थी? जब सुभाष चंद्र बोस तीन अप्रैल तीन अप्रैल 1941 को जर्मनी पहुंचे थे। उसके छः माह बाद जर्मन विदेश मंत्रालय की सहायता से इन्होंने द फ्री इंडियन लीजन नामक एक सेंटर यानी कि सेना बनाई थी। ठीक है, जहां से ये आज़ादी के पक्ष में पर्चे छपवाते थे और भाषण भी देते थे। वर्ष 1941 के अंत तक जब जर्मन जो तानाशाह था एडोल्फ एडोल्फ हिटलर हिटलर ने निर्वासित यानी कि जो आज़ाद आज़ाद हिंद सरकार को मान्यता दे दी और सुभाष चंद्र बोस को आज़ादी की लड़ाई सेना गठित करने की सहमति प्रदान कर दी। तो वर्ष 1942 में सुभाष चंद्र बोस ने उत्तरी अफ्रीका के रोमेल में पकड़े गए और वहां से कुछ युद्ध युद्धबंदियों को भर्ती कर दस हज़ार सैनिकों का दल गठित किया और इसे ही द फ्री इंडियन लीजन कहा गया। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? तो महात्मा गांधी, राम मनोहर लोहिया, रविन्द्रनाथ टैगोर, वल्लभ भाई पटेल। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था, इसलिए हमारा ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 1945 की प्रमुख घटनाएं निम्नलिखित हैं। बेवेल योजना, शिमला सम्मेलन, नौसेना विद्रोह, Azad hind fauj मुकदमा। और यहाँ पर सही उत्तर चुनना है एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार, एक दो तीन चार। देखिए जो बेवल योजना है वो भी 1945 में आया था। शिमला सम्मेलन ये भी 1945 में, नौसेना विद्रोह ये 1946 में था। आज़ाद हिंद Azad hind fauj का मुकदमा 1945 में, इसलिए एक दो चार हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा, एक दो चार। अगला देखिए, cabinet mission की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? Lord Attlee, Stafford Cripps, Clement Attlee, Sir P Lawrence. तो यहाँ जो cabinet mission की अध्यक्षता की गई थी वो सर पी लॉरेंस की अध्यक्षता में की गई थी। तो ये cabinet mission बेसिकली आया किस लिए था? cabinet mission जो है भारत में संवैधानिक सुधार के लिए, संवैधानिक सुधारों के लिए या फिर संविधान की निर्माण, संविधान का निर्माण करने के लिए इस मिशन को भेजा गया था। इसमें लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, यानी कि सर पी लॉरेंस थे जो अध्यक्ष थे। इसके अलावा दो सदस्य थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स और ए वी अलेक्जेंडर। ठीक है, यहाँ पे अध्यक्षता सर पी लॉरेंस ने किया था, इसलिए ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। अगला देखिए, cabinet mission के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसने एक संघ, यहाँ पे संघ लिख दिया है, यहाँ पे संघ यानी कि फेडरल संघ की सरकार के लिए सिफारिश की। ठीक है, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, संघ संघ ही लिखा है लेकिन संघ संघीय होना चाहिए, संघी। ठीक है, और इसने भारतीय न्यायालयों की शक्तियों का विस्तार किया। आगे है, इसने आईसी आईसीएस में और अधिक भारतीयों के लिए उपबंध किया। यहाँ पे कूट दिया गया है, आपके कौन से कूट सही हैं? केवल एक, दो और तीन, एक और तीन, फिर या कोई नहीं। देखो cabinet mission मैं आपको बता रहा हूँ फिर से, cabinet mission जो है 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा था और भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों में बहुत लंबी आ, लंबी बातचीत हुई थी। भारत के कुछ प्रमुख राजनीतिक पार्टी जैसे मुस्लिम लीग तथा कांग्रेस के मध्य भारत की एकता और बंटवारों के विषय में समझौता नहीं हो सका था और इसलिए शिष्टमंडल ने अपनी ओर से कुछ समस्या का हल पेश किया था। ये जो प्रस्ताव थे, वायसराय उस समय थे लॉर्ड वेवल और शिष्टमंडल ने कुछ उनका दोनों का मिला जुला के एक वक्तव्य आया था। वो वक्तव्य आया था 16 मई 1946 को। अब उन्होंने क्या बोला था कि cabinet mission यानी कि पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार किया। ठीक है, जो cabinet mission है वो पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार किया। जो ध्यान रखिएगा cabinet mission की जो शिष्टमंडल है। अब इसमें जो सुझाव दिए थे, क्या दिए थे कि भारत में ब्रिटिश भारत, भारत में ब्रिटिश भारत तथा रियासतों का एक मिला जुला संघ होना चाहिए जो विदेशी मामले, रक्षा तथा संचार साधनों की देखभाल करे और उनके लिए कर लगा सके। ठीक है, तो अगला है, इन्होंने बोला है कि संघ की कार्यकारिणी और विधानमंडलों पर ब्रिटिश भारत और रियासतों के रियासतों के प्रतिनिधि होने चाहिए। इन्होंने एक और भी बोला था, बोला था कि प्रांतों को केंद्रीय विषयों को छोड़कर, प्रांतों को केंद्रीय विषयों को छोड़कर से सभी मामलों में पूर्ण स्वायत्तता प्राप्त हो और शेष शक्तियां उन्हीं के पास हों। अगला, प्रांतों को छोटे अथवा बड़े गुट बनाने का अधिकार हो, इन गुटों के क्या अधिकार होंगे इसका निर्णय वह स्वयं करेंगे। अगला है, इसमें प्रांतों को तीन वर्ग में बांटा गया, आबासा में बांटने की बात कही। अब हिंदू बहुसंख्यक प्रांत मद्रास, बंबई, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, बिहार, उड़ीसा में उड़ीसा वर्ग आ में होंगे और उत्तर पश्चिम के जो मुस्लिम बहुसंख्यक प्रांत थे जैसे पंजाब, सीमा प्रांत और सिंध वर्ग, ये बा में होंगे और जो वर्ग सा में बंगाल तथा असम होंगे। इस प्रस्ताव में न्यायालय की जो शक्ति तथा उसके जैसे आईसीएस में भारतीयों की संख्या बढ़ाने के संबंधी का प्रावधान नहीं किया गया था। तो यहाँ पर हमारा सिर्फ एक ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, केवल एक। अगला देखिए, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक cabinet mission योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, मौलाना आज़ाद। तो यहाँ पर महात्मा गांधी जी थे। cabinet mission योजना के पक्ष में पूरी तरह से गांधी जी थे। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा कि यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिनसे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती थी।
संविधान सभा जिसने भारतीय संविधान का निर्माण किया का गठन किया गया था इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के अंतर्गत, भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत, महारानी की घोषणा के अंतर्गत, cabinet mission प्लान के अंतर्गत। तो जो भी हमारा भारतीय संविधान का निर्माण हुआ है वो cabinet mission प्लान के अंतर्गत हुआ है। ठीक है, तो ये cabinet mission आया था 24 मार्च 1946 को भारत आया था। इसमें आपको पता है कि जो पैथिक लॉरेंस थे वो अध्यक्ष थे और बाकी जो दो, दो अन्य सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर। ठीक है, इसलिए हमारा यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, 1946 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की? राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, राजगोपालाचारी। तो देखिए, कांग्रेस द्वारा वायसराय के कुछ प्रस्ताव पेश किए गए थे, उसे स्वीकार कर लेने के बाद 1 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को लॉर्ड वेवेल ने कांग्रेस अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार के गठन के लिए निमंत्रण या न्योता दिया और 24 अगस्त 1946 ईस्वी को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने या फिर पंडित जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में भारत की पहली अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा तथा 2 सितंबर 1946 को इसका गठन हुआ। ठीक है, जिसमें मुस्लिम लीग इसमें भाग नहीं लिया था, मुस्लिम लीग इससे अलग था। तो यहाँ पर जो किसने अध्यक्षता की थी वो जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी, इसलिए हमारा ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन अंतरिम सरकार का सदस्य नहीं था? जवाहरलाल नेहरू, बलदेव सिंह, अली जहीर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है, अगला देखिए, 1946 के चुनाव के पश्चात मुस्लिम लीग ने किस प्रांत में अपनी सरकार बनाई? बंगाल, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, पंजाब या फिर बिहार में। तो 1946 के जो चुनाव हुआ था उसके बाद मुस्लिम लीग ने बंगाल में अपनी सरकार बनाई थी। ठीक है, इसमें बंगाल में जैसे कि के फजलुल हक के नेतृत्व में कृषक कृषक प्रजा पार्टी प्लस मुस्लिम लीग की गठबंधन सरकार ने यहाँ पर सरकार बनाई थी। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी तिथि मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस हेतु निश्चित की या सुनिश्चित की थी? तो देखिए यहाँ पे 16 अगस्त 1946 लिखा है, तो यही हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस हेतु सुनिश्चित की गई थी। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बीसवां है, जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई तो यूके यानी कि लंदन में निम्न में से किस एक पार्टी का सत्ता थी? Conservative party, Labour party, Liberal party या सोशलिस्ट पार्टी? तो यहाँ पर बी ऑप्शन से हो जाएगा लेबर पार्टी। भारत के स्वतंत्रता के समय क्ली, क्लीमेंट एटली ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे, उनका जो कार्यकाल था वो 1945 से 1951 था और इस दौरान ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सत्ता में थी। तो हमारा यहाँ पर आज का क्वेश्चन समाप्त होता है। कल फिर मिलते हैं बेस्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।